तो बाई दो युनिवर्स से लेटेट बहुत बड़ी अपडेट्स आई हैं एक युनिवर्स ने तो बाई अपना गेम ही चेंज कर दिया है इसलिए वीडियो को पुराएंड तक देखना तो पहले बात करते हैं डॉन 3 के उपर तो डॉन 3 में रनविर सिंग ये तो पदा था लेकिन रनविर को ओपोसेट किया रहा अडवानी भी होने वाले एंडा साथी साथ ये भी कंफर्म हो गया है कि दॉन 3 का भी युनिवर्स बनाय जा रहा है एंड आए नो बहुत लोग को ये डाउट होंगे कि रनविर सिंग सही में डॉन जैसे एक्टिंग कर पाएंगे कि नहीं बट आ हंडेट परसेंट नो देट डॉन 3 की स्टूरी अच्छी होने वाली है आई मीन राइटरी डिरेक्टर फरां रखतर है जिनोंने डॉन 1 डॉन 2 एंड जिन्दगी ना मिलेगी दुबारा जिसे मुवी बनाई है एंड आए होप सो रनविर सिंग भी अपना हंड परसेंट दे अव्वेसली वो शारुकान वाला तो मैच नहीं हो पाएगा बट एज निव डाउन हमको कन्विन्स कर सके एसी एक्टिंग होनी चाहिए तो अगली निउस बहुत ज्यादा बढ़ी है वह स्पाई निवर्स से रिलेटेड तो जैसे हम लोगों को पता था कि व बाद या टाइगर वर्सेजश पांच न्यूर्स नहीं होने वाली है वाल्टू के बाद स्पाई निवर्स की नेज्स फिर्म होने वाली है शारुक खान की नहीं को बहुत स्था नहीं को मिलेगी एंड ये चीज़ का decision Tiger 3 के under performance के कारण हुआ I mean अगर Tiger की franchise जैसे movie भी box office पे struggle कर रही है तो कहीं न कई story इतनी powerful नहीं है and I also hope so कि पठान 2 की story बहुत अच्छी हो I mean by पठान जैसी ना हो पठान 2 की story और अच्छी हो and Tiger versus पठान कैसे conflict होगा ये भी और ये भी बहुत अच्छी से करे वायराफ वाले so ये थे दो major updates movie franchise से related and मुझे comment में बताना कि ये decision अच्छा था या बुरा तो चैनल को subscribe कर देना मिलते अगली वीडियो में